मेश राश्यवालों नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube चैनल पर दोस्तों आने वाले अगले तीन दिनों का समय आप सभी के जीवनकाल का सबसे बड़ी खुशखबरी लेकर आने वाला समय है दोस्तों आप सभी को बता दे आने वाले अगले तीन दिनों के अंदर आपको वह खुशखबरी मिलने वाला है जिसका आप अभी सभी से इंतजार कर रहे थे और उसके बारे में हम आपको विस्तार से बताएंगे लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी मातारानी के सच्चे भक्त हैं जो मातारानी शिव प्रेम करते हैं वीडियो को सर्व प्रथम एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन, सच्चे हृदय भाव से जै माता दी तीन बार लिख दीजिएगा जिससे मातारानी का आशिरवाद आपके और आपके परिवार पर बने रहे दोस्तों आप सभी को बता दे कि आपके लिए अद्भुत समय आया है अब आपके जीवन में खुशियों का एक नई उमंग आने वाला है अब आपको आगे बढ़ने से दुनिया की कोई भी ताकत रोक नहीं सकता है क्योंकि कुछ ऐसे ही घटना आने वाले अगले तीन दिनों के अंदर होने वाली है जिससे पूरे गाव समाज में हड़कंप मज जाएगा सभी लोग अब सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि आपके जीवन में आखिर यह क्या हो रहा है इतने सारे चमतकार और एक साथ आप आदमी है कि भगवान है लोग आश्चर्य में पड़ जाएंगे जी हाँ दोस्तों लेकिन दोस्तों जब भगवान देते हैं तो छपपर फाड़ के देते हैं सब उसी का खेल है और अब आपके जीवन में वही खेल होने वाला है आने वाले तीन दिनों के अंदर आप सभी की घर में पांच बड़े देवता आने वाले जो अगले तीन दिनों के अंदर आपको जीहां दोस्तों यह पांच बड़े देवता आप सभी के जीवनकाल में खुशियां लेकर आने वाले हैं और खुशियों से आपकी जोली भर देंगे। आप ने लगातार मेहनत किया है और परिणाम पाने के लिए आपने बहुत ज्यादा कश्ट किया है। लेकिन आपको अभी तक उसका परिणाम नहीं मिला था दोस्त। लेकिन भगवान के घर देर हैं अंधेर नहीं है। भगवान जब देते हैं छप पर फाड़ कर देते हैं और समय अब आ चुका है। जब आपके जीवन में आपके सारे अच्छे करमों का फल मिलने वाला है और दोस्तों आने वाले अगले तीन दिनों के अंदर आपके सारे मेहनत के सारे वह इंतजार का शुब फल मिलने वाला है। दोस्तों और जानकारी के लिए आप सभी को बत एक तरफ से पैसा आता है, तो दूसरे तरफ से पैसा चल जाता है, और आप दिन रात कमाते हैं, फिर भी घर की जरूरत पूरी नहीं हो पा रही है, लेकिन दोस्तों, अब आपको परेशान नहीं होना है, क्योंकि अब आप सभी के जीवन में यह पंच देवता आ चुके हैं और अब आपकी यह सारे कष्ट समाप्त होने वाले और जो दुश्मन हैं जो आपको परेशान करते थे, जो आपको देख कर चलते थे वह अब हाथ जोड़कर आपके आगे सर पटक पटक कर रोने वाले हैं क्योंकि दोस्तों, अब वह अपने बिछाई जाल में खुद फसने वाला है भगवान जो करता है, अच्छे के लिए करता है ये बात आप समझ लीजिए और जो हो रहा है, उसे होने दीजिए भगवान ने आपके लिए जो सोचा है, वह अच्छा ही सोचा है आपको लगता है कि यह कार्य हो जाना चाहिए लेकिन अगर वह कार्य नहीं हो रहा है तो उसके पीछे जरूर कोई न कोई भगवान का ही लीला है उसमें जरूर ही आपकी नानी होने वाली होती जो अभी आपको लग रहा है कि लाब देगा लेकिन आगे हनी आपको देख सकता था इसलिए वह कार्य नहीं हो रहा है ऐसा सकारात्मक भाव आपको समझना है भगवान कहते हैं भगवान श्री कृष्णा के मनुष्य के पास सिर्फ कर्म करने का अधिकार है उन्हें फल में दूंगा इसलिए आपको घबराना नहीं चिंता नहीं करना है आपके साथ कभी बुरा नहीं हुआ है और नाहीं बुरा होगा लेकिन सतर्क और शासन रहना आपका कम है यदि आप ऐसे कार्य नहीं करेंगे तो आपके लिए परेशानी भी हो सकता है ग्रह गोचर तो खराब होंगे ही साथ ही साथ ईश्वर की सकारात्मक शक्ति भी आपसे नाराज हो जाएंगे जी हाँ दोस्तों जो जैसा करता है उसे वैसा ही फल मिलता है और अब सब का हिसाब होने वाला है भगवान के नजर से कोई बच नहीं सकता है लोगों को लगता है कि हम यहां पर चोरी कर लिए तो बच गए हमें किसी नहीं देखा लेकिन वह ये बात भूल गए कि उपर वाला जो बैठ कर सभी को देख रहे हैं जो उपर में बैठ कर खेल खेल रहे हैं उसकी नजर से हम नहीं बच सकते है दोस्तों आने वाले अगले तीन दिनों के समय के अंदर आपके जीवन का अच्छा समय आने वाले और जीवन में जब भी अच्छा समय आता है इश्वर हमें कोई ना कोई संकेत जरूर देते हैं यह समय आप सभी के भी जीवनकाल में संकेत मिलने वाले हैं क्योंकि आपकी कुंडली में अमृत सिध्धी योग, भाग्यवान योग, धन वृध्धी योग, भगवान शिव का शिव नाम का योग, शनी देव का सैस योग और माता लक्ष्मी का, महान लक्ष्मी नाम का योग का निर्मान हो चुका है ग्रह गोचर अच्छा है और यश में पांच देवी देवता आपके घर आने वाले हैं तो आपका समय अच्छा है और इस शुभ समय में आपको यह देवी देवता कौन-कौन से संकेत देने वाले हैं और आने वाले अगले तीन दिनों के अंदर आपक तो बहुत पच्चता होगे। जी हाँ दोस्तों, जब बुरा भी समय होता है, तब भगवान समझने के लिए संकेत देते हैं, लेकिन इंसान समझ नहीं पता, इसी लिए वह धीरे-धीरे बरबाद हो जाते हैं। प्यारे दोस्तों, जब हमारे जीवन में अच्छे समय का आगमन होता है, तो देवी देवता हमें विभिन संकेतों के माध्यम से यह बताने की कोशिश करते हैं, कि अब हमारे जीवन में सकारात्मक परिवर्तन होने वाला है। ये संकेत हमारे चारों ओर प्रकट होते हैं। कभी स्वप्न में, कभी प्राक्रतिक घटनाओं में और कभी धार्मिक अनुभवों में। ये संकेत बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं और इनका सही समय पर पहचानना आवश्यक होता है। यदि आपके घ़र में अचानक से उल्लु आकर बैठ जाता है, तो इसे माता लक्ष्मी का शुब संकेत माना जाता है। जो यह बताता है कि अब आपके आर्थिक जीवन में खुशहाली आने वाली है। ऐसे समय में आपको अपने घर को स्वच्छ और पवित्र रखना चाहिए और माता लक्ष्मी की पूजा अर्चना में विशेश ध्यान देना चाहिए। अगर आपको स्वप्न में गौमाता का दर्शन होता है तो यह भगवान श्री कृष्ण का संकेत है। गौमाता भगवान कृष्ण को अत्यधिक प्रिय हैं और उनका स्वप्न में दर्शन आपको यह बताता है कि आपके जीवन में सुख, शान्ती और आध्यात्मिक उन्नती का समय आ रहा है। यह संकेत यह भी दर्शाता है कि अब आपको अपने जीवन में दया, प्रेम और करुणा के गुणों को और अधिक बढ़ाना चाहिए। इस समय में भगवान कृष्ण की भक्ति करना और गायों की सेवा करना आपके लिए अत्यंत लाभकारी होगा। पीपल के पेड के नीचे दीपक जलाना एक ऐसा धार्मिक कार्य है जो भगवान शनी की कृपा प्राप्त करने का एक महत्वपूर्ण साधन माना जाता है। देवता की उपासना करनी चाहिए ताकि उनके आशीरवाद से आपके जीवन में स्थाई सुख सम्रिध्य बनी रहे। स्वप्न में शिवलिंग का दर्शन एक अत्यंत पवित्र और महत्वपूर्ण संकेत है जो यह बताता है कि भगवान शिव की कृपा आप पर बनी हुई है। यह आपके जीवन की सभी समस्याओं के समाधान का प्रतीक है और यह दर्शाता है कि अब आपके जीवन में सभी दुख और कष्ट समाप्त होने वाले हैं। भगवान शिव की भकती में ध्यान केंद्रित करना और अपने कर्मों को शुद्ध करना इस समय आपके लिए अति आवश्यक है। शिवलिंग का दर्शन आपके जीवन में एक नई सकारात्मक उर्जा का संचार करता है और आपको यह बताता है कि अब आपके जीवन में केवल सुख और शांति का ही वास होगा. अगर कभी आपके घर के पास या आपके द्वार पर सफेद गाय आकर खड़ी होती है तो यह भगवान विश्णु का एक बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है. सफेद गाय को भगवान विष्णू का प्रतीक माना जाता है और इसका आगमन यह दर्शाता है कि आपके जीवन में धन, स्वास्थ्य और सुख की प्राप्ति होने वाली है ऐसे समय में गाय की सेवा करना और उसे प्रेम से अन्न खिलाना आपके लिए अत्यंत शुभ माना जाता है यह भगवान विष्णू की कृपा का प्रतीक है जो यह बताता है कि अब आपके जीवन में सभी प्रकार की सम्रिध्धि और सुख आने वाले हैं जब कभी घर के पास कोयल का मीठा स्वर सुनाई देता है तो इसे माता सरस्वती का संकेत माना जाता है कोयल का गाना यह दर्शाता है कि आपके जीवन में ग्यान, कला और संगीत के क्षेत्र में उन्नती होने वाली है माता सरस्वती की कृपा से आपको अपने जीवन में एक नई दिशा में आगे बढ़ने का अवसर प्राप्त होगा यह समय आपको अपने ज्ञान और कला को और अधिक निखारने का है और इस समय का सही उपयोग करके आप अपने जीवन में बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं स्वप्न में देवी काली का दर्शन होना शक्ति और साहस का प्रतीक है यह संकेत देता है कि आपके जीवन में किसी बड़ी समस्या का समाधान होने वाला है और आप अपने जीवन में एक नई उन्नति की ओर अग्रसर हो सकते हैं देवीकाली की उपासना से आप अपने अंदर की शक्ति को पहचान सकते हैं और जीवन के कठिन समय में भी स्थिरता और साहस के साथ आगे बढ़ सकते हैं यह समय आपको अपने भीतर के साहस और आत्म विश्वास को जागरित करने का है ताकि आप जीवन की चुनौतियों का सामना कर सकें और सफलता प्राप्त कर सकें। भगवान गणेश को विग्न हर्ता कहा जाता है और उनका यह संकेत आपको बताता है कि अब आपके जीवन की सभी बाधाएं दूर हो जाएंगी और आप अपने लक्षों की ओर तेजी से अग्रसर हो सकते हैं। इस समय आपको अपने घर में शंक बजाना चाहिए और माता लक्षमी का आहवान करना चाहिए। यह संकेत आपके जीवन में एक नए अध्याय की शुरुवात का प्रतीक होता है जिसमें आप अपने सभी आर्थिक और पारिवारिक लक्षों को प्राप्त कर सकते हैं। इस समय आपको अपने सभी कार्यों को पूर्ण श्रद्धा और विश्वास के साथ करना चाहिए। क्योंकि देवताओं की कृपा से अब आपके जीवन में कोई भी बाधा टिक नहीं पाएगी और आपके सभी कार्य सफल होंगे। स्वपन में सोने के आभूशन दिखना माता लक्षमी की कृपा का संकेत होता है। यह दर्शाता है कि आपके जीवन में धन और सम्रिध्ध की व्रिध्य होने वाली है। यह समय आपके लिए आर्थिक द्रिष्टी से बहुत शुभ हो सकता है। और आपको अपने सभी आर्थिक निर्णयों में सफलता प्राप्त होगी। माता लक्ष्मी की कृपा से आपके जीवन में धन, एश्वर्य और सम्रिध्य का आगमन होगा। जब सुबह के समय पंचियों का चहचाहाना सुनाई देता है, तो इसे एक शुभ संकेत माना जाता है। यह दर्शाता है कि आपके दिन की शुरुवात सकारात्मक उर्जा के साथ हो रही है। और आपको अपने सभी कार्यों में सफलता प्राप्त होगी। यह समय आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण हो सकता है। और आपको इस समय का सही उप्योग करके अपने जीवन में नई उचाईयों को प्राप्त करना चाहिए। अगर मंदिर में रखा हुआ घी का दीपक स्वतह जल उठता है तो यह देवताओं की उपस्थिती का संकेत होता है। यह दर्शाता है कि आपकी प्रार्थना सुनी जा रही है और आपके जीवन में एक नया अध्याय शुरू होने वाला है। यह समय आपको अपने सभी कारियों को इमानदारी और श्रद्धा के साथ करने का है ताकि देवताओं की कृपा आपके जीवन में बनी रहे और आप अपने सभी कारियों में सफल हो सकें। जब आप किसी जलाशय में शिवलिंग का आकृती बनते हुए देखते हैं तो यह भोलेनाथ का विशेश आशीरवाद होता है। यह संकेत करता है कि आपके जीवन में शान्ती और सम्रिध्ध का समय आ रहा है। भोलेनाथ की कृपा से आपके जीवन में सभी प्रकार की परेशानियां समाप्त हो जाएंगी और आपके जीवन में सुख, शान्ती और सम्रिध्ध का आगमन होगा। यह समय आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण हो सकता है। और आपको इस समय का सही उप्योग करके अपने जीवन को बहतर बनाना चाहिए। स्वप्न में भगवान राम का दर्शन होना एक बहुत ही शुभ संकेत होता है। यह दर्शाता है कि आपके जीवन में सभी बाधाएं दूर होंगी और आप अपने जीवन में एक नई सफलता की ओर बढ़ेंगे। भगवान राम का दर्शन यह बताता है कि अब आपके जीवन में केवल शुभ घटनाए होंगी और आप अपने सभी कारियों में सफलता प्राप्त करेंगे। प्यारे दोस्तों, जब हमारे जीवन में अच्छा समय आने वाला होता है, तो यह बहुत महत्वपूर्ण है कि हम उस समय को सही तरीके से संभालें। भगवान और देवी देवताओं के संकेत हमें यह बताते हैं, कि हम अपने जीवन में कुछ खास ध्यान रखने योग्य बातें समझें। इसी के साथ हमें कुछ विशेश उपाय भी करने चाहिए ताकि देवी देवताओं की कृपा हम पर बनी रहे और हम अपने जीवन को और बहतर बना सकें। जब जीवन में अच्छा समय आने वाला होता है तो हमें सबसे पहले अपनी सोच और द्रिष्टिकोन को सकारात्मक रखना चाहिए। कई बार हम इस समय में अत्यधिक आत्म विश्वास या अहंकार के शिकार हो जाते हैं जो की हमें नुकसान पहुँचा सकता है। इसलिए सबसे पहली गलती जो आपको नहीं करनी चाहिए वह है अत्यात्म विश्वास में आकर अपने निर्णयों में लापरवाही करना। अच्छा समय यह मांग करता है कि हम अपने निर्णयों को धैर्य और समझदारी के साथ लें। यह समय हमें अवसर देता है लेकिन उन अवसरों को सही तरीके से पकड़ना और उन्हें सफल बनाना हमारा काम है। यदि हम जल्दबाजी में गलत निर्णय ले लेते हैं तो इससे हमारे लिए प्राप्त होने वाले लाभ का नुकसान हो सकता है। इसके साथ ही दूसरा ध्यान रखने योग्य बिंदु यह है कि जब भगवान का आशीरवाद हमारे जीवन में आने वाला होता है तो हमें अपने जीवन में विनम्रता बनाए रखनी चाहिए। कभी कभी अच्छा समय हमें घमंड और अहंकार की ओर ले जा सकता है जो कि हमारे लिए हानिकारक हो सकता है। यह समझना जरूरी है कि भगवान की कृपा और आशीरवाद के बिना हम कुछ भी नहीं है। इसलिए हमें अपने कर्मों में विनम्रता और सरलता को बनाए रखना चाहिए। विनम्रता हमें दूसरों के साथ बहतर संबंध बनाने में मदद करती है और हमारे जीवन में सकारात्मक उर्जा का संचार करती है। तीसरी गलती जो हमें नहीं करनी चाहिए वह है आलस्य का शिकार होना। अच्छा समय आने पर कई लोग सोचते हैं कि अब सब कुछ अपने आप हो जाएगा और इस सोच के चलते वे आलसी हो जाते हैं। लेकिन सच्चाई यह है कि भगवान के आशीरवाद से हमें जो अवसर मिलते हैं उन्हें सही तरीके से उपयोग करने के लिए हमें लगातार मेहनत करनी चाहिए। अगर हम मेहनत करना बंद कर देंगे तो अच्छा समय भी हमारे लिए निरर्थक हो जाएगा। इसलिए हमेशा सतर्क रहें। अपने कारियों में मेहनत और लगन बनाए रखें। और यह सुनिश्चित करें कि आप अपने लक्ष की ओर लगातार बढ़ते रहें। अब बात करते हैं उन विशेश उपायों की जो आपको देवी देवताओं की कृपा को बनाए रखने और अच्छे समय का पूरा लाब उठाने के लिए करने चाहिए। जब आपके जीवन में देवी देवताओं का आशीरवाद आने वाला हो तो सबसे पहले आपको नियमित रूप से भगवान की आराधना और पूजा करनी चाहिए। यह पूजा केवल दिखावे के लिए नहीं होनी चाहिए बलकि इसमें आपका पूरा मन और श्रद्धा होनी चाहिए। भगवान की पूजा में यदि आपका मन और आत्मा पूरी तरह से शामिल होंगे तो भगवान की कृपा आप पर बनी रहेगी और आपके जीवन में सुख और सम्रिध्ध का आगमन होता रहेगा। दूसरा उपाय जो आपको करना चाहिए वह है जरूरत मंदों की मदद करना। भगवान हमेशा उन लोगों की मदद करते हैं जो दूसरों की मदद के लिए आगे आते हैं। यदि आप अपने जीवन में अच्छा समय आने पर जरूरत मंदों की मदद करेंगे तो भगवान का आशीरवाद आप पर सदैव बना रहेगा यह मदद किसी भी रूप में हो सकती है चाहे वह भोजन देना हो आर्थिक सहायता करना हो या फिर किसी को प्रेरित करना हो जब आप दूसरों के जीवन में खुशियाओं लाते हैं तो भगवान आपकी खुशियों को कई गुना बढ़ा देते हैं तीसरे उपाय के रूप में आपको अपने घर को पवित्र और सकारात्मक उर्जा से भरपूर रखना चाहिए इसके लिए नियमित रूप से घर में पूजा पाठ और ध्यान करना अत्यंत आवश्यक है घर में दीब जलाना धूप अगरबत्ती का उपयो जीवन में सुख सम्रिध्य का वास होता है चौथा उपाय यह है कि आप अपने कर्मों में सदैव इमांदारी और सच्चाई बनाए रखें भगवान सच्चे और इमांदार लोगों को ही अपना आशीरवाद देते हैं यदि आप अपने जीवन में सच्चाई और इमांदा चाहिए इमांदारी आपके जीवन में स्थाई सफलता लाती है और आपको हर परिस्थिति में विजई बनाती है पांचवा और अंतिम उपाय यह है कि आप अपने मन और आत्मा को शुद्ध बनाए रखें इसके लिए नियमित ध्यान और योग का अभ्यास करना अत्यंत ल आते हैं जिससे आप जीवन के हर अच्छे समय का सही उपयोग कर पाते हैं इन सभी उपायों को अपना कर आप भगवान और देवी देवताओं के आशीरवाद को अपने जीवन में बनाए रख सकते हैं और आने वाले अच्छे समय का पूरा लाभ उठा सकते हैं जीवन में हर अच्छा समय एक अवसर लेकर आता है और यदि हम इन अवसरों का सही तरीके से उपयोग करते हैं तो हमारा जीवन सुख, शान्ती और सम्रिध्ध से भर जाता है इसलिए इन उपायों को अपनाएं, गलतियों से बचें और भगवान के आशीरवात से अपने जीवन को और भी बहतर बनाएं क्योंकि यह समय आप सभी के जीवन में जो पाँच देवी देवता है जो आपके घर, शनी देव, भोलेनात जी, माता लक्ष्मी और भगवान श्री गनेश जी और विष्णु जी यह पाँच देवी देवताओं की जीवन में आने वाले हमने आपको बताया कि आपकी कुंडली में या समीन शुभ योग भी या देवी देवता के कारण बने हैं और आपको पाँच बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है तो दोस्तों वह खुशखबरी कौन-कौन सी है जो आने वाले अगले तीन दिनों के अंदर आप सभी को मिलने वाली है इसके बारे में आगे हम वीडियो में विस्तार से बात करेंगे तो दोस्तों वीडियो को और यदि आप अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो दोस्तों, हम आप सभी के लिए कितना मेहनत करते हैं यह बात आपको पता ही होगा आपकी कुंडली का छानबीन करने में आठ से दस घंटा मेहनत के बाद ऐसा ज्योतिश कारेक्रम लाते हैं और इसके लिए बस आप एक वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें इतना ही हम आप शुरू से चाहते हैं ताकि भविष्य में आपको और भी महत्वपूर्ण जानकारियां दे और जितने भी भगवान भोलेनात शनी देव माता लक्ष्मी गणेश जी और भगवान श्री कृष्ण जी के सच्चे भक्त वीडियो को देख रहे हैं उसकी कृपा को पाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में उनके नाम को जरूर लिखिएगा दोस्तों कमेंट करने से आपकी श्रद्धा व्यक्त होगी और भगवान श्रद्धा से ही खुश होते हैं भगवान ही सब कुछ हमें देते हैं हम उन्हें आखिर क्या देख सकते हैं हम उसे खुश करने की कोशिश करते हैं, और उसे कोशिश को देखकर ही भगवान हमसे परिशान हो जाते हैं, तो बात अगर समझ में आई हो, तो जरूर कमेंट कीजिएगा, दोस्तों चलिए, आगे आपको विस्तार से बताते हैं कि आने वाले अगले तीन दिनों के अंदर ज जीवन, शिक्षा का क्षेत्र, बिजनिस व्यापार, सभी के ऊपर एक एक करके विस्तार से बात करने वाले हैं, साथ ही साथ कौन-कौन सी छोटी-मोटी सावधानिया भी आपको व्रत नहीं होगी कि आपके जीवन में अगले पंदरह में कोई परेशानी ना हो, और यह पा अगले तीन दिनों में इन देवी देवताओं की कृपा से आपके जीवन में कई सकारात्मक बदलाव आने वाले हैं, इस समय को समझदारी से जीना और इसका पूर्ण लाभ उठाना बहुत आवश्यक है, आईए जानते हैं कि इन तीन दिनों में आपको कौन-कौन से अगत कर सकते हैं, भोले नाथ जो कि संहार और स्रिजन के देवता हैं, उनका आशीरवाद आपके जीवन में शान्ति और संतुलन लेकर आएगा, भोले नाथ की कृपा से आप अपने मन में शान्ति का अनुभव करेंगे और आपके जीवन की सभी कठिनाईयां धीरे-धीर समाप्त होने लगेंगी, यदि आपके जीवन में किसी प्रकार की चिंता या तनाव है, तो यह समय उसे दूर करने का है, भोले नाथ की कृपा से आपके मन में एक नई उर्जा का संचार होगा, जिससे आप अपने सभी कार्यों को पूरी निष्ठा और समर्पन के साथ उनका आशीरवाद आपके आर्थिक जीवन में सुधार लाएगा, अगले तीन दिनों में आपको धन की प्राप्ति के कई अवसर मिल सकते हैं, यदि आपने कोई निवेश किया हुआ है, तो इस समय उसमें लाभ की संभावना प्रबल है, माता लक्षमी की कृपा से आपके सम्रिधिका आगमन होगा और आपके सभी आर्थिक कार्य सफल होंगे, यह समय आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, जिसमें आपको अपने वित्तिय मामलों पर विशेश ध्यान देना चाहिए, माता लक्षमी का आशीरवाद आपको आर्थिक द्रिष्टी से सशक्त बनाएगा और आपको अपने धन के सही उपयोग का ज्यान प्राप्त होगा, शनी देव जो न्याय और कर्म फल के देवता हैं, उनका आशीरवाद आपके कर्मों के फल को निर्धारित करेगा, अगले तीन दिनों में शनी देव की कृपा से आपके जीवन में उन कर्मों का फल प्राप्त होगा, जो आपने अब तक किये हैं, यदि आपने अपने जीवन में सच्चाई और इमानदारी के साथ कार्य किया है, तो शनी देव का आशीरवाद आपको सफलता दिलाएगा, इस समय आपको अपने कर्मों पर विशेश ध्यान देना चाहिए, और उन कारिय से बचना चाहिए, जो आपको नुकसान पहुचा सकते हैं, शनी देव की क्रिपा से आप अपने जीवन में स्थिर्ता और संतुलन प्राप्त करेंगे, जिससे आप सभी परिस्थितियों में द्रड़ता के साथ खड़े रहेंगे, भगवान श्री हरी विश्नुजी जो पा जीवन में एक नई स्थिर्ता और शांती का अनुभव करेंगे, भगवान विश्नु की क्रिपा से आपके परिवार में सुख शांती बनी रहेगी और आप अपने सभी कार्यों में सफल होंगे, यह समय आपके लिए परिवार के साथ समय बिताने और उन्हें अपनी ओर से स तुचारू रूप से चलते रहेंगे, गणेश जी जो विग्न हर्ता और बुद्धी के देवता हैं, उनका आशीरवाद आपको सभी प्रकार की बाधाओं से मुक्त करेगा, अगले तीन दिनों में गणेश जी की क्रिपा से आपके सभी कार्यों में सफलता प्राप्त होग और आप अपने जीवन के हर क्षेत्र में प्रगती करेंगे, गणेश जी का आशीरवाद आपको नई सोच और विचारों के साथ आगे बढ़ने का अवसर देगा, यदि आपके जीवन में कोई अडचन या बाधा है, तो यह समय उन सभी को दूर करने का है, गणेश जी की क सभी देवी देवताओं की कृपा का स्वागत करना चाहिए, यह समय आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण हो सकता है, जिसमें आपको अपने सभी कार्यों को पूरी निष्ठा और समर्पन के साथ करना चाहिए, भगवान भोले नाथ की कृपा से आपको मानसिक शांती प् और गणेश जी की कृपा से आपके सभी कार्यों में सफलता प्राप्त होगी, आईए, इस समय को समझदारी और धैर्य के साथ जीने का प्रयास करें, देवी देवताओं की कृपा से आपका जीवन खुशहाल और समर्ध बनेगा, इस समय आपको ध्यान रखना चाहिए, कि आप अपने जीवन के हर पहलू को संतुलित और सकारात्मक बनाए रखें, जब भगवान की कृपा हमारे साथ होती है, तो हमें अपने कार्यों में पूरी तरह से समर्पित होकर उन्हें पूरा करना चाहिए, इस समय को अपने जीवन में स्थाई बदलाव लाने के लिए उ अंचार करें, भगवान भोले नाथ, माता लक्ष्मी, शणी देव, भगवान श्री हरी विष्णू जी और गणेश जी की कृपा से आपके जीवन में सुख, शान्ती और सम्रिधिका आगमन हो, इस समय का सही उपयोग करें और अपने जीवन को एक नई दिशा में ले इसलिए इसे पूरी तरह से जीएं और अपने जीवन को बेहतर बनाएं। प्यारे दोस्तों, जब देवी देवताओं का आशीरवाद हमारे साथ होता है, तो यह समय हमें अपने जीवन में नई उंचाईयों को छूने का अवसर प्रदान करता है। अगले तीन दिनों में भगवान भोलेनाथ, माता लक्ष्मी, शनी देव, भगवान श्री हरी विश्नुजी और गणेश जी की कृपा से आपके जीवन में जो सकारात्मक बदलाव आएंगे, उनका सही उपयोग करना आवश्यक है। इन तीन दिनों में कुछ विशेश बातों का ध्यान रखते वह आपको अपने जीवन के महत्वपूर्ण निर्णय लेने में सहायता करेगा। यह समय आपको अपने अंदर की शक्ती और उर्जा को पहचानने का है। भोलेनाथ की कृपा से आप अपने सभी कारियों को ध्यान और एकागरता के साथ पूरा करेंगे, जिससे आप अपन अपने जीवन में हर चुनोती का सामना कर सकेंगे और हर परिस्थिती में शान्ती और संतुलन बनाए रखेंगे। माता लक्ष्मी की कृपा से आपके आर्थिक जीवन में जो सुधार आएगा, उसके लिए आपको कुछ विशेश उपाय करने चाहिए। इस समय आपको की उपयोग करना और अनावश्यक खर्चों से बचना चाहिए। माता लक्ष्मी की कृपा से आपको धन की प्राप्ति के नए अवसर मिलेंगे, लेकिन इसके साथ ही आपको अपने विद्तिय प्रबंधन पर विशेश ध्यान देना होगा। यह समय आपके लिए निवेश क करने का हो सकता है, लेकिन आपको सोच समझ कर निर्णय लेना चाहिए। माता लक्ष्मी का आशीरवाद प्राप्त करने के लिए नियमित रूप से उनकी पूजा करें और अपने घर को साफ सुथरा रखें। यह आपके जीवन में सम्रिध्य और खुशहाली लाने में करेगा। शनिदेव की कृपा से आपके कर्मों का जो फल प्राप्त होगा वह आपके जीवन में स्थिर्ता और संतुलन लाएगा। इस समय आपको अपने कर्मों में सच्चाई और इमानदारी बनाए रखनी चाहिए। शनिदेव का आशीरवाद प्राप्त करने के लिए आपके जीवन में स्थाई सफलता प्राप्त होगी। यह समय आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है जिसमें आपको अपने कर्मों पर विशेश ध्यान देना चाहिए। शनिदेव का आशीरवाद आपको सभी प्रकार की बाधाओं से मुक्त करेगा और आपके जीवन मे स्थिर्ता और संतुलन बनाए रखेगा। भगवान विश्नु की क्रिपा से आपके जीवन में जो सुरक्षा और संरक्षा का भाव आएगा वह आपके परिवार के साथ आपके संबंधों को और मजबूत बनाएगा। इस समय आपको अपने परिवार के साथ अधिक समय बि यह समय आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है जिसमें आपको अपने परिवार के साथ समय बिता कर उनके साथ अपने संबंधों को और मजबूत करना चाहिए भगवान विश्णु की कृपा से आपके जीवन में स्थिर्ता और शांती बनी रहेगी जिससे आपके सभी कार् सलते रहेंगे गणेश जी की कृपा से अगले तीन दिनों में आपको सभी प्रकार की बाधाओं से मुक्ति मिलेगी और आप अपने जीवन में नई उंचाईयों को छू सकेंगे गणेश जी का आशीरवाद प्राप्त करने के लिए आपको अपने सभी कार्यों को नई सोच और विचारों के साथ पूरा करना चाहिए ये समय आपके लिए नई अवसरों को पहचानने और उन्हें सही दिशा में उप्योग करने का है गणेश जी की कृपा से आपको नई दिशा प्राप्त होगी जिससे आप अपने सभी लक्षियों को प्राप्त करने में सफल होंग चाहिए और देवी देवताओं की कृपा से अपने जीवन को नई दिशा में ले जाना चाहिए। यह समय आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण हो सकता है जिसमें आपको अपने कारियों में सतरकता और ध्यान बनाए रखना चाहिए। देवी देवताओं की कृपा से आपका जीवन खुशहाल और सम्रिध बनेगा और आप अपने सभी लक्षियों को प्राप्ट करने में सफल होंगे। इस समय को पूरी तरह से जीए और अपने जीवन को बहतर बनाने के लिए इन अवसरों का सही उप्योग करें। आखिरकार, जब देवी देवताओं की कृपा हमारे साथ होती है, तो हमें अपने जीवन में उन सभी बातों का पालन करना चाहिए, जो हमें सफलता की ओर ले जाती है। यह समय आपके लिए आत्म निरीक्षन और आत्म सुधार का है, जिसमें आप अपने अंदर की शक्ती और उर्जा को पहचान सकते हैं। देवी देवताओं की कृपा से आप अपने जीवन में हर चुनौती का सामना कर सकेंगे और हर परिस्थिती में सफल होंगे। यह समय आपके लिए नई उंचाईयों को छूने का है और इस समय को सही दिशा में उप्योग करके आप अपने जीवन को और भी बहतर बना सकते हैं। प्यारे दोस्तों, इस समय को पूरी श्रद्धा और समर्पन के साथ जीएं और देवी देवताओं की कृपा से अपने जीवन को सुख, शान्ती और सम्रिध्ध से भरपूर बनाएं। अगले तीन दिनों में भगवान भोले नाथ, माता लक्ष्मी, शनी देव, भगवान श्री हरी विश्नुजी और गणेश जी की कृपा से आपके जीवन में जो भी शुभ घटनाएं घटित होंगी, उन्हें अपने जीवन का अभिन्न हिस्सा बनाएं और उन सभी का पूर लाब उठाएं, देवी देवताओं की कृपा से आपका जीवन खुशहाल और सम्रिद्ध हो और आप अपने सभी लक्ष्यों को प्राप्त करने में सफल हों